नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Laxmi Farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो लेकर आए हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसान भाइयों, अगर आपकी धान की फसल 30 से 40 दिन की हो गई है या फिर 40 से 50 दिन की हो गई है और आपकी धान की फसल में अभी तक अधिक मात्रा में ग्रोथ, बढ़वार और कल्लों का फुटाव देखने को नहीं मिल रहा है, अभी तक आपकी धान की फसल में मात्र 10 से 15 कल्ले ही बन पाए हैं, तो यह आपके लिए बहुत ही परेशानी और चिंता की बात है। लेकिन किसान भाइयों, आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी खाद के बारे में जानकारी देने वाले हैं जिसको अगर आप एक बार अपनी धान की फसल में अगर डाल देंगे तो आपकी धान की फसल में कल्लों की संख्या बहुत ज़्यादा अधिक मात्रा में देखने को मिलेगी। बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त कल्ले निकलेंगे, स्वस्थ, मजबूत और मोटे। इसके अलावा किसान भाइयों, आपकी धान की फसल की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होगी, अधिक मात्रा में कल्लों की संख्या देखने को मिलेगी, हरियाली के साथ साथ धान के पौधों का विकास, जड़ों का विकास काफ़ी तेज़ी से होगा। लेकिन किसान भाइयों, इसके लिए आपको वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखना होगा और अपने किसान मित्रों के साथ शेयर करना होगा, वीडियो को लाइक करना होगा और किसान भाइयों चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपको जिन खादों के बारे में जानकारी देने वाले हैं, इन सभी खादों को आपको एक साथ मिलाकर अपनी धान की फसल में डालना है। डालने का समय किसान भाइयों, जब आपकी धान की फसल 30 से 40 दिन या 40 से 50 दिन की हो गई है और उसमें अभी तक आपको ग्रोथ, बढ़वार, कल्लों का फुटाव, अधिक मात्रा में कल्लों की संख्या देखने को नहीं मिल रही है, हरियाली देखने को नहीं मिल रही है, आपकी धान की फसल बहुत सुस्त पड़ गई है, उसमें अधिक मात्रा में आपको कल्लों का फुटाव देखने को नहीं मिल रहा है, आपकी फसल पीली पड़ रही है, सफ़ेद पड़ रही है, उसमें हरियाली नहीं है, हरापन नहीं है, तो यह उपचार आप कर सकते हैं। आप अगर इन खादों को एक साथ अपनी धान की फसल में मिला कर डाल देंगे तो यह जो समस्या आपको देखने को मिल रही है आपकी धान की फसल से दूर हो जाएगी। आपकी धान की फसल की जो रुकी हुई ग्रोथ है वह फिर से चालू हो जाएगी और फसल का ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से होने लगेगा। और किसान भाइयों, यह सभी चीज़ें आपको 5 से 6 दिन के अंदर देखने को मिलेगी। कहने का मतलब है कि जैसे आप इन खादों को डालेंगे, यह खाद अपना काम करना तुरंत शुरू कर देगी और एक हफ्ते के अंदर अंदर आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। चलिए अब बात कर लेते हैं कि आपको अपनी धान की फसल में किन किन खादों को एक साथ मिलाकर डालना है। सबसे पहले तो किसान भाइयों, आपको अपनी धान की फसल में यूरिया को डालना है। यूरिया किसान भाइयों, आपको अपनी धान की फसल में 35 से 40 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से डालना है। अगर किसान भाइयों, आपने अभी तक अपनी धान की फसल में दूसरी यूरिया खाद नहीं डाली है और आपकी धान की फसल 40 से 50 दिन की हो गई है और उसकी ग्रोथ रुक गई है, बढ़वार तेज़ी से नहीं हो रही है, तो आपको सबसे पहले तो अपनी धान की फसल में यूरिया खाद को डालना चाहिए और उसकी मात्रा आपको 35 से 40 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से रखनी चाहिए। किसान भाइयों, यूरिया हमारी धान की फसल में नाइट्रोजन की कमी को दूर करती है और नाइट्रोजन हमारे धान की फसल में ग्रोथ और विकास के लिए सबसे ज़्यादा अहम भूमिका निभाता है।
इसके अलावा किसान भाइयों, आपको यूरिया के साथ जो दूसरी खाद को मिलाकर डालना है वो है जिंक सल्फेट। जिंक सल्फेट किसान भाइयों, आप चाहे तो माइक्रोन्यूट्रेंट जिंक जो आती है उसको ले सकते हैं, या फिर अगर आप जिंक 33% वाली डालना चाहते हैं, जो चिलेटेड जिंक आती है मोनो जिंक के नाम से, दयाल कंपनी की या फिर किसी भी अन्य कंपनी की आप लेकर डाल सकते हैं। इन दोनों में से कोई भी जिंक आप लेकर डालें, दोनों ही अच्छी होती है, लेकिन ज़्यादा बेहतर जो होती है वो माइक्रोन्यूट्रेंट वाली होती है। क्यों? क्योंकि माइक्रोन्यूट्रेंट जिंक में जिंक के अलावा आपको उसमें iron, boron, copper, cobalt, magnesium, nickel और भी ढेर सारे अन्य तत्व जो हमारे धान की फसल में ग्रोथ और विकास के लिए सहायता करते हैं, वो सब कुछ ना कुछ मात्रा में पाए जाते हैं, जो आपकी धान की फसल के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया और अच्छा होता है। इसलिए किसान भाइयों, आप जिंक 33% वाली ना यूज़ करके अगर माइक्रोन्यूट्रेंट वाली जिंक यूज़ करेंगे तो ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। लेकिन अगर आप चिलेटेड जिंक इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप चिलेटेड जिंक भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। अगर हम बात करें इनकी मात्रा के बारे में तो किसान भाइयों, जो माइक्रोन्यूट्रेंट जिंक है इसकी मात्रा आपको लेनी है कम से कम छः से सात किलो प्रति एकड़ के हिसाब से, और जो चिलेटेड जिंक है तैंतीस परसेंट वाली, इसकी मात्रा आप चार से पाँच किलो प्रति एकड़ के हिसाब से ले सकते हैं। इसको भी आपको यूरिया के साथ मिलाकर डालना है। जिंक डालने से किसान भाइयों, या आपकी धान की फसल में जो आपकी धान की पत्तियां पीली होने लगती हैं, उनका हरा हरा कलर गायब होने लगता है, तो इस समस्या को यह आपकी धान की फसल से दूर करता है। इसके अलावा ग्रोथ और बढ़वार में सहायता करता है। इसके साथ आपको किसान भाइयों एक चीज़ और मिलानी है, वह तीसरी चीज़ है सल्फर। सल्फर किसान भाइयों आपकी धान की फसल में जड़ों के विकास में सहायता करता है। जितना ज़्यादा आपकी धान की जड़ों का विकास होगा किसान भाइयों, उतना ज़्यादा आपको कल्लों का फुटाव, अधिक मात्रा में पत्तियां या सभी चीज़ें देखने को मिलेंगी। और किसान भाइयों, जो आपकी धान की फसल जितना ज़्यादा जड़ों का विकास होगा उतना ज़्यादा ज़मीन में फैलेंगी, और ज़मीन में जो आप खाद डाल रहे हैं, जो तत्व डाल रहे हैं, या फिर जो पहले से तत्व मौजूद है उनको लेने के लिए, इस्तेमाल करने के लिए सबसे ज़्यादा अहम भूमिका होती है जड़ों की। जितना ज़्यादा आपकी जड़ें फैलेंगी उतना ज़्यादा आपके पौधे का विकास होगा। इसलिए जड़ों के विकास के लिए आपको सल्फर डालना चाहिए। सल्फर की मात्रा किसान भाइयों कम से कम प्रति एकड़ के हिसाब से आपको दो से तीन किलो लेकर डालना चाहिए। और सल्फर किसान भाइयों आप चाहें तो 80% डब्ल्यू पी फॉर्म में आता है, इसको भी डाल सकते हैं, या फिर 90% डब्ल्यू डी जी सल्फर, ये भी आता है मार्केट में, बहुत ढेर सारे फॉर्म में मिलता है, लेकिन यही दो फॉर्म बहुत ज़्यादा पॉपुलर होती है जो आप अपनी धान की फसल में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा किसान भाइयों आपको अपनी धान की फसल में डालना है फेरस सल्फेट, लोहा। किसान भाइयों, यह भी आपकी धान की फसल में जो आपकी धान की फसल सफ़ेद पड़ने लगती है, ऊपर की पत्तियां सफ़ेद पड़ने लगती है, उसको बोलते हैं धान का सफ़ेदा रोग। किसान भाइयों, यह रोग भी बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है और आपकी धान की फसल में जब आपकी धान की फसल 30 से 40 दिन या 50 दिन के लगभग बीच बीच में होती है, तभी आपकी धान की फसल में यह रोग ज़्यादा प्रमुख मात्रा में देखा जाता है।
अगर आपकी धान की फसल में यह समस्या है, आपकी धान की फसल का विकास नहीं हो रहा है, तो किसान भाइयों आप अपनी धान की फसल में फेरस सल्फेट, जिसको हम लोहा कहते हैं, इसको भी ज़रूर आपको डालना चाहिए। इसकी मात्रा आपको चार से पाँच किलो प्रति एकड़ के हिसाब से लेकर डालना चाहिए। किसान भाइयों, सबसे आखिरी खाद जिसको आपको अपनी धान की फसल में यूरिया के साथ ही मिलाकर डालना चाहिए वो है मैग्नीशियम सल्फेट। किसान भाइयों, मैग्नीशियम सल्फेट भी एक बहुत ज़्यादा प्रमुख तत्व होता है जो आपकी धान की फसल में ग्रोथ और विकास के लिए जिम्मेदार होता है। अगर आपकी धान की फसल में मैग्नीशियम सल्फेट आप समय पर नहीं डालेंगे तो आपकी धान की फसल की ग्रोथ और विकास आपको तेज़ी से देखने को नहीं मिलेगी। किसान भाइयों, मैग्नीशियम सल्फेट को डालने से फ़ायदा क्या होता है, चलिए अब इसके बारे में जान लेते हैं। दोस्तों, यह हमारी धान की फसल में क्लोरोफिल की जो कमी हो रही है इसको दूर करता है। क्लोरोफिल की कमी का कारण हमारी धान की फसल जो पीली पड़ने लगती है, उसकी हरियाली गायब होने लगती है, हरापन गायब गायब होने लगता है, उसको दूर करता है। दूसरा किसान भाइयों, जो भोजन बनने की प्रक्रिया होती है जिसको हम बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, फोटोसिंथेसिस की जो प्रोसेस होती है उसको यह तेज़ी से बढ़ाता है और ज़्यादा तेज़ी से होने लगती है, जिससे हमारे धान के पौधों में और ज़्यादा अधिक मात्रा में भोजन बनता है, जिससे उनका विकास बहुत ही तेज़ी तेज़ी से होता है। किसान भाइयों, एक एग्जाम्पल के तौर पे, उदाहरण के तौर पे, जितना ज़्यादा आप अधिक मात्रा में खाना खाते हैं उतना ज़्यादा आप एक्टिव रहते हैं, उतना ज़्यादा आपके अंदर एनर्जी होती है। इसीलिए पौधों के अंदर जितना ज़्यादा अधिक मात्रा में भोजन बनेगा वो उतने ज़्यादा और एनर्जेटिक होंगे, उसमें और ज़्यादा ऊर्जा होगी और आपकी जो फसल है उसका विकास भी काफ़ी तेज़ी से होगा। इसके अलावा किसान भाइयों, या आपकी धान की फसल में कुछ एंजाइम होते हैं जो आपकी धान की फसल में मैग्नीशियम सल्फेट को डालने के ही बाद बनते हैं। और किसान भाइयों, यह और दूसरे अन्य तत्वों को भी काम करने के लिए प्रेरित करता है, जिससे आपकी जो धान की पौध है, फसल है, उसका विकास काफ़ी तेज़ी से होता है। अधिक मात्रा में कल्लों का फुटाव देखने को मिलता है, हरियाली देखने को मिलती है, बढ़वार और ग्रोथ भी देखने को मिलती है। किसान भाइयों, आपको इन सभी खादों को एक साथ मिलाकर डालना है। अगर आपने इनमें से कोई भी एक खाद को डाल दिया है तो आप दोबारा रिपीट ना करिएगा। जिन खादों को आपने नहीं डाला है उसको आप अपनी धान की फसल में दूसरी यूरिया के साथ मिलाकर डाल सकते हैं। जैसे कि अगर आपने अभी तक अपने धान की फसल में जिंक और सल्फर को डाल दिया है और फेरस सल्फेट और मैग्नीशियम सल्फेट को नहीं डाला है, तो आप जब दूसरी खाद डालने जा रहे हैं तो यूरिया के साथ इन दोनों को मिलाकर डाल दीजिए, जिससे किसान भाइयों आपकी धान की फसल में सभी तत्व जो हैं, जो मैं धान की फसल के लिए ज़रूरी होते हैं ग्रोथ के लिए, वो वहाँ मिल जाए और आपकी फसल की ग्रोथ जो रुकी हुई ग्रोथ है वह फिर से तेज़ी से चालू हो जाए, जिससे आपको अधिक अधिक मात्रा में कल्लों का फुटाव फिर से देखने को मिले। अगर किसान भाइयों आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा।